Hello दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जुड़ जाइए द एकेडमी प्लस फैमिली से। तो आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं RD sharma की Exercise 1.1 जो कि है Level-1 का और पेज नंबर है 1.5। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, पहला क्वेश्चन है, is zero a rational number? क्या जीरो एक रैशनल नंबर है? Can you write it in the form of P by Q? क्या इसको आप P by Q form में लिख सकते हो या नहीं? और जैसा कि आप लोग जानते हो, एक रैशनल नंबर के अंदर P और Q जो यहाँ पर दिया हुआ है P by Q, तो P और Q क्या है बेसिकली यहाँ पर इंटीजर्स, और Q आपका जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। तो चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 के सॉल्यूशन की। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, रैशनल नंबर होता है P by Q form में, और यहाँ पर P और Q क्या होते हैं, इंटीजर्स, और Q आपका जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। तो चलिए कोशिश करते हैं जीरो को P by Q form में लिखने की। तो सिंपली आपको क्या करना है, P by Q form में लिखना है। तो इसके लिए आप zero by one, zero by two, zero by three, ठीक है, आप इस तरीके से इजीली लिख सकते हैं कोई भी नंबर, लेकिन P by Q form में होना चाहिए, ठीक है। तो ये जीरो आपका P है और ये आपका Q है, बट आपको ध्यान रखना है, ठीक है, बहुत सारे नंबर आप लिख सकते हैं, लेकिन ध्यान क्या रखना है आपको, Q should not be equal to zero, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और आपको ध्यान रखना है कि P और Q आपके क्या होने चाहिए, इंटीजर्स, ठीक है, इंटीजर्स होंगे तभी आप जीरो को लिख पाएंगे P by Q form में। और कौन सा दूसरा तरीका है जीरो को P by Q form में लिखने का, आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, zero by minus one, zero by minus two, zero by minus three, ठीक है, माइनस का कोई भी नंबर ले सकते हैं और आप आसानी से इसको P by Q form में भी लिख सकते हैं, ठीक है। आपको ध्यान रखना है बस Q should not be zero, ठीक है। So basically we arrive at the conclusion that zero can be written in the form of P by Q, where P and Q are integers and Q can be positive or negative integers. So therefore zero is a rational number. तो चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 और 3 की। तो यहां पर मैं सॉल्व करने जा रहा हूं क्वेश्चन नंबर 3, क्योंकि क्वेश्चन नंबर 2 और 3 ऑलमोस्ट सेम है, सिर्फ नंबर्स का फर्क है वहां पर, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 3 मैं करूंगा और क्वेश्चन नंबर 2 का आप आंसर बताएंगे नीचे लिखकर। तो मैं आपको बता दूं कि किन्हीं भी दो नंबर्स के बीच में होते हैं इन्फानाइट रैशनल नंबर्स, ठीक है, लेकिन हमें यहां पर पूछा गया है 6 रैशनल नंबर्स फाइंड करने हैं 3 एंड 4 के बीच में। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन में हमें गिवन है दो नंबर्स 3 और 4। तो सबसे पहला आपको काम करना है, इन दोनों नंबर्स को ऐड कर लीजिए, ठीक है। ऐड करने के बाद आपके पास एक नया नंबर आ जाएगा, दैट इज 7, ओके। तो अब क्या करना है, इस 7 की मदद से आपको इस 3 को और 4 को कन्वर्ट करना है रैशनल नंबर में। कैसे करेंगे, आपको लिखना है 3, अब थ्री लिखने के बाद आप क्या करोगे, इस सेवन को मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दीजिए, ठीक है। तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा, नंबर तो वही रहेगा आपका। इसी तरीके से आप फोर को भी डिवाइड और मल्टीप्लाई कर दीजिए इसी नंबर से, सेवन से, ओके। इसके बाद आपके पास एक नया नंबर आ जाएगा जो कि होगा एक रैशनल की फॉर्म में ट्वेंटी वन बाई सेवन, और यहाँ पे आपके पास मिल जाएगा twenty eight by seven, okay. तो इसको सॉल्व करने के बाद आपके पास आ जाएगा थ्री, और इसको भी सॉल्व करने के बाद आ जाएगा आपके पास फोर, ठीक है। तो नंबर आपका वही रहेगा, सिर्फ हमने क्या किया है, इसको रैशनल की फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया है, ओके। तो अब यहाँ पे आप इन दोनों नंबर्स को आप लिख लीजिए ट्वेंटी वन बाई सेवन और यहाँ पर आप लिख लीजिए twenty eight by seven, okay. अगर आप इस सीरीज को कंटिन्यू करते हैं तो आपके पास इसी तरीके से बहुत सारे नंबर्स आ जाएंगे, twenty two by seven, twenty three by seven और twenty four by seven, twenty five by seven और यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स बाई सेवन और यहाँ पर ट्वेंटी सेवन बाई सेवन, ठीक है। तो ये कितने नंबर्स हैं आपके पास, आप एक बार काउंट कर लीजिए इनको, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। तो आप देख सकते हैं एग्जैक्टली सिक्स नंबर्स आपके पास आ चुके हैं जो कि हैं रैशनल फॉर्म में। तो ये सभी नंबर्स हैं आपके p बाई क्यू फॉर्म में और q यहाँ पर जीरो नहीं है, आप देख सकते हैं ये छह के छह नंबर्स को आप देख सकते हैं। और p और q क्या है बेसिकली इंटीजर्स, और q आपका जीरो भी नहीं है। तो ये आपका बहुत ही सिंपल तरीका है, दो नंबर्स के बीच में जब आपको रैशनल नंबर्स निकालने हैं तो आप एग्जैक्टली उतने ही नंबर्स आप निकाल सकते हैं। बहुत सटीक तरीका है, बहुत ही शानदार तरीका है और बहुत ही इजी तरीका है। और अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आ चुका है तो आप जल्दी से क्वेश्चन नंबर टू को सॉल्व करके दिखाइए और वन और टू के बीच में रैशनल नंबर्स कौन कौन से हैं आपको फाइंड करके बताने हैं। आपको बताने हैं फाइव रैशनल नंबर्स वन और टू के बीच में। जल्दी से आप अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए मुझे कि वन और टू के बीच में पांच रैशनल नंबर कौन कौन से हैं। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर में बोला गया है कि आपको पांच रैशनल नंबर निकालने हैं थ्री बाई फाइव और फोर बाई फाइव के बीच में। और यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्री बाई फाइव और फोर बाई फाइव दोनों ही क्या है, रैशनल नंबर्स हैं, ठीक है। तो इनके बीच में आपको निकालने हैं पांच रैशनल नंबर्स, ठीक है। एग्जैक्टली फाइव नंबर्स निकालने के लिए आपको क्या करना है, आपको बोला गया है पांच रैशनल नंबर निकालने हैं, ठीक है। तो इससे बड़ा एक वैल्यू आपको लेना है, पांच से बड़ा, ठीक है। छह ले सकते हो, सात ले सकते हो, कोई भी नंबर ले सकते हो। तो यहाँ पर हम ले लेते हैं छह, ये बात आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जितना नंबर बोला गया है उससे बड़ा आपको नंबर लेना है। तो यहाँ पर दो नंबर्स गिवन है, एक है थ्री बाई फाइव और दूसरा है फोर बाई फाइव। तो सिंपली करना क्या है, थ्री बाई फाइव को आपको मल्टीप्लाई करना है सिक्स से और डिवाइड करना है सिक्स से, ठीक है। और यहाँ पर फोर बाई फाइव को भी मल्टीप्लाई करना है सिक्स से और डिवाइड करना है सिक्स से, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास दो नंबर्स निकल के आ जाएंगे, 18 डिवाइडेड बाई 30 और यहाँ पर निकल के आ जाएगा 24 डिवाइडेड बाई 30। तो यहाँ पर सिंपली हमने क्या किया है, थ्री बाई फाइव को कन्वर्ट कर लिया है एटीन बाई थर्टी में, जो कि बेसिकली थ्री बाई फाइव ही है। अगर इसको सॉल्व करते हैं तो थ्री बाई फाइव ही आपके पास आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं आपके पास दो नंबर्स आ चुके हैं, एटीन बाई थर्टी और ट्वेंटी फोर बाई थर्टी। तो इन दो नंबर्स को आप यहाँ पर लिख लीजिए एटीन डिवाइडेड बाई थर्टी और यहाँ पर लिख लीजिए ट्वेंटी फोर डिवाइडेड बाई थर्टी। तो यहाँ पर आपके पास अगर इस सीरीज़ को कंप्लीट करते हैं तो काफ़ी सारे नंबर्स आपको यहाँ मिल जाएंगे देखने को, ट्वेंटी बाई थर्टी और ट्वेंटी वन बाई थर्टी और ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री और यहाँ पर थर्टी और थर्टी, ठीक है। तो एटीन बाई थर्टी और ट्वेंटी फोर बाई थर्टी अगर हम बात करें, ये नंबर था आपका थ्री बाई फाइव और ये नंबर था आपका फोर बाई फाइव, ठीक है। तो ये सभी जो नंबर्स है, पांच नंबर्स हैं, वन टू थ्री फोर और फाइव, ठीक है, ये सभी क्या है आपके पी बाई क्यू फॉर्म में है। और आप देख सकते हैं Q is not equal to zero, आप चेक कर सकते हैं, और P और Q, ठीक है, 19 और 30, इस तरीके से सारे नंबर्स आप चेक कर सकते हैं। ये हैं आपके सारे इंटीजर्स। आप बहुत आसानी से इस मेथड को यूज करके उनके बीच में रैशनल नंबर्स फाइंड कर सकते हैं, चाहे वो पाँच हो, छः हो, सात हो, आठ हो, कितने भी नंबर्स हो, तो आप इस मेथड को यूज करके बहुत आसानी से निकाल सकते हो। तो चलिए अब बात करते हैं लास्ट क्वेश्चन की, जिसमें आपको बताना है कि वो स्टेटमेंट आपकी ट्रू है या फिर फॉल्स। तो सबसे पहला स्टेटमेंट है every whole number is a rational number. क्या हर एक होल नंबर आपका रैशनल नंबर है? जी हाँ, आप कह सकते हैं कि इसका जवाब होगा ट्रू। ट्रू क्यों होगा? आप देख सकते हैं कि होल नंबर आपका जीरो से स्टार्ट होता है, इस तरीके से zero one two three and so on. तो आप जीरो को कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, zero by one, one by one और टू बाई वन और थ्री बाई वन। आप इस तरीके से लिख सकते हो किसी भी नंबर को रैशनल नंबर की फॉर्म में, ठीक है। पी बाई क्यू फॉर्म में आप इसको लिख सकते हो और आप देख सकते हो इसमें क्यू आपका जीरो के बराबर भी नहीं है और दोनों ही कंडीशन आपकी फुलफिल हो रही है। पी और क्यू आपका इंटीजर है, ठीक है, और क्यू आपका जीरो के बराबर नहीं है। तो ये स्टेटमेंट हो जाएगी आपकी ट्रू। ओके, यहाँ पर दूसरा स्टेटमेंट है every integer is a rational number. क्या हर एक इंटीजर आपका रैशनल नंबर है या फिर नहीं? वंस अगेन मैं कह सकता हूं इसका जवाब होगा ट्रू। तो ट्रू क्यों होगा? क्योंकि आपका इंटीजर, लेट्स से यहाँ पर हम लिख लेते हैं one two three four and so on, ठीक है, ये नंबर्स आपके क्या हैं? पॉजिटिव इंटीजर्स। और रैशनल की फॉर्म में हम इनको लिख सकते हैं one by one, two by one, three by one, four by one, ठीक है। तो इन सभी नंबर्स को आप पी बाई क्यू फॉर्म में भी लिख सकते हैं और देख सकते हैं क्यू आपका वंस अगेन जीरो नहीं है और पी और क्यू क्या है आपके दोनों इंटीजर्स हैं।
तो इसका भी आंसर आपका हो जाएगा ट्रू। तो अब बात करते हैं इसके थर्ड स्टेटमेंट की। इसमें पूछा गया है कि क्या हर एक रैशनल नंबर आपका इंटीजर होता है या फिर नहीं। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं रैशनल नंबर होता है लेट से आपका three by two, one by two, तो इस तरीके के जो नंबर्स हैं वो आपके क्या होंगे, रैशनल नंबर्स, ठीक है। तो ये सभी आपके रैशनल नंबर्स हैं, तो क्या हम इनको इंटीजर बोल सकते हैं? तो आप देख सकते हैं इंटीजर आपके होते हैं 0, 1, 2, 3, 4 और यहाँ पर माइनस वन, माइनस टू, ठीक है। दीज आर एग्जैक्ट वैल्यूज, ठीक है, एग्जैक्ट वैल्यूज हैं और यहाँ पर एग्जैक्ट वैल्यू आपकी नहीं है, तो इसलिए हम कह सकते हैं इसका आंसर होगा फॉल्स, ठीक है, ट्रू नहीं होगा, फॉल्स होगा, क्योंकि हम हर एक रैशनल नंबर को इंटीजर नहीं बोल सकते। इंटीजर नंबर आपके ये होते हैं और रैशनल नंबर आपके ये होते हैं, ओके। तो अब बात करते हैं फोर्थ स्टेटमेंट की, जिसमें पूछा गया है कि क्या हर एक आपका नेचुरल नंबर होल नंबर है या फिर नहीं। तो इसका जवाब बहुत ही आसान है, I am sure आप लोग जानते होंगे कि क्या हर एक नेचुरल नंबर आपका होल नंबर होता है या फिर नहीं। तो नेचुरल नंबर्स आपके होते हैं 1 से स्टार्ट होते हैं, 1 2 3 4 एंड सो ऑन, और होल नंबर्स आपके स्टार्ट होते हैं 0 1 2 3 एंड सो ऑन। तो नेचुरल नंबर्स आपके ऑलरेडी होल नंबर्स में आते हैं, तो हम बोल सकते हैं कि सारे के सारे नेचुरल नंबर्स आपके होल नंबर में आते हैं। तो हर एक नेचुरल नंबर को हम होल नंबर बोल सकते हैं बहुत आसानी से। तो इसका जवाब होगा ट्रू। तो जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि इंटीजर्स में आपके आते हैं 0 1 2 3, माइनस वन, माइनस टू, इस तरीके से आपके नंबर्स आते हैं, ठीक है, यानी पॉजिटिव और नेगेटिव की वैल्यूज भी आती हैं और होल नंबर्स में आते हैं आपके यहाँ से, ठीक है। तो क्या हर एक इंटीजर आपका होल नंबर है? क्योंकि होल नंबर्स तो आपके सिर्फ इतने हैं, ओके। तो हम कह सकते हैं इसका आंसर होगा फॉल्स। तो लास्ट स्टेटमेंट में पूछा गया है आपसे कि क्या हर एक रैशनल नंबर आपका होल नंबर है या फिर नहीं है, ठीक है। तो इसका जवाब आपको देना है, कमेंट सेक्शन में आप लिख के बताइए कि ये ट्रू है या फिर फॉल्स। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो से आपको कुछ सीखने को ज़रूर मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए दोस्तों अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.